परिचाए मुझे बहुत प्यास लग रही है. क्या तुमारी पानी की बोतल में पानी है? हाँ, ये लो. आँ, अब मैं अच्छा मैसूस कर रहा हूँ. आज आसपास हवा ही नहीं है. तुम सही कह रहे हो. आज बहुत उमस है. आज सुभा के समाचार में बताया गया कि आज मौसम उमस भरा रहेगा और बारिश भी हो सकती है. बच्चों, इस पार्ट में हम वायू, जल और मौसम के बारे में जानेंगे. आओ सीखें. वायू और जल का महत्व बताना. वायू मंडल का संगठन समझना. जल चक्र का वढ़न करना. मौसम और जिन कारणों पर यह निर्भर करता है उसे बताना. मौसम और जल वायू में फेत करना. वायू का परिचय. वायू, जीवू और पाधपो समेत प्रिथवी के सभी प्राणियों के लिए बहुत महत्वपून है. पाधपों को प्रकाश संशिलेशन करने और वायू में ऑक्सीजन छोड़ने के लिए वायू से कार्बन डायॉकसाइट की आवशक्ता होती है. मनुश्यों और पश्वों को जीवित रहने है तूप सांस के रूप में वायू से आउक्सीजन लेने की आवशक्ता होती है. क्या तुम जानते हो कि प्रिथवी के चारों तरफ का वायू मंडल वायू से भरा हुआ है? लेकिन वायू मंडल क्या होता है? जानने के लिए हमारे साथ आएं. वायू मंडल का संगठन वायू मंडल विभिन गैसों, मुख्यताद, नाइट्रोजन और आक्सीजन के मिश्रन से बना है, जो प्रिथवी को चारों तरफ से कंबल की तरह लपेटे हुए है. वायू मंडल के बिना हम यहां जीवित नहीं रह सकते. यह सूरे से आने वाली खतरनाक किर्णों से हमें बचाता है, और प्रिथवी को पादपों और पश्वों के लिए आदर्श निवासिस्थान बनाता है. जल की जरूरत हम चानते हैं कि वायू हमारे जीवन के लिए अत्यथिक आवशक है. लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जल इतना महतपून क्यूं है? हाँ, हमें पीने, नहाने, खाना बनाने, कपड़े धोने, पौधों में पानी देने और अन्ने दूसरे कई कामों के लिए जल की जरूरत पड़ती है. यह सच है कि जल के बिना पौधे मर जाएंगे और मनुष्य और पशू प्यासे रहेंगे. इसलिए बच्चों जल की एक-एक बूंद बचाओ और इसे बरबाद नहीं होने दो. प्रित्वी पर जल जल प्रित्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला पदार्थ है. वास्तव में हमारी प्रित्वी का सत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी से ढखा हुआ है. क्या तुम जानते हो कि प्रित्वी को नीला ग्रह भी कहते हैं? क्यूंकि अंत्रिक्ष से देखने पर प्रित्वी अपार जल राशी के कारण नीली दिखाई देती है. जल की अवस्थाएं जल तीन अवस्थाओं में पाया जाता है ठोस, द्रव्य और गैस बर्फ, हिमकन और पाला जल की ठोस अवस्था के उधारन है आपने नदी, झील, तालाब और समुद्र, बर्सात और नल से आने वाले द्रव्य जल को जरूर देखा होगा जल वाश्प, वायो में माजूद एक गैस है आप गैस को देख नहीं सकते क्योंकि यहां अद्रिश्य होती है हमारे शरीर में जल आपको यह जानकर आश्चरे होगा कि मनुश्य के शरीर के दो तिहाई हिस्से में पानी होता है शरीर का तापमान बनाए रखने में इसकी महत्पून भूमिगा होती है यह पोशक तत्वों को पूरे शरीर में पहुँचाता है पाचन को सुधारता है और शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालता है जल चक्र क्या आप ये सोच कर हैरान है कि बड़सात में सारा पानी कहां से आता है वायू मंडल में सदैव एक निश्चित मात्रा में जलवाश पर रहती है यह प्रित्वी की सतह जैसे समुद्र, नदी और जील से आती है सूरी की उश्मा प्रित्वी के धरातल पर मजूद इन जल स्रोतों के पानी को गरम कर देती है जिससे यह द्रव्य अवस्था से गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है इस प्रक्रिया को वाश्पी करण कहते है वायू मंडल में उपर जाकर जलवाश्प शीतल हो जाता है और बादल बना लेता है इसे संखनन कहते हैं जब जलकन एकत्रित होने लगते हैं तो वो बड़ी बूंद बना लेते हैं और तापमान के अनुसार बरसात, बर्फ या ओले के रूप में नीचे गिरते हैं इसे वर्षन कहते हैं अंततहा पानी जल स्रोतों तक पहुँशता है और एकत्रित होदा है आप देख सकते हैं कि जल लगा अतार धर्ती से वायू और फिर वापस धर्ती तक एक चक्र में चलता रहता है इस प्रक्रिया को जल चक्र कहते हैं इसलिए बच्चो हमारे धर्ती से जल कभी खत्म नहीं होगा मौसम क्या है? क्या आपने आज मौसम की भविश्यवानी देखी? नहीं? मौसम क्या होता है? मौलता किसी निश्चिस समय और स्थान पर वायू मंडल की स्थिती को मौसम कहते है मौसम कई कारणों जैसे तापमान, आर्दृता और वायू दाप पर निर्भर करता है आईए इन कारणों के बारे में जाने मौसम की तापमान पर निर्भरता संभवता हम सभी जानते हैं कि तापमान वायू की ठंडी या गर्मी का माप होता है या इस बात पर निर्भर करता है कि सूरे से इसने कितनी ऊड़ जाली तापमान को तापमापी नापक्यंत्र की सहायता से मापते हैं और इसकी गढ़ना डिगरी Celsius और डिगरी Fahrenheit में करते हैं। मौसम की आरदृता पर निर्भरता। मौसम को प्रभावित करने वाला अन्नेकारक आरदृता है। वायू में मौजूद जलवाश्प की मातरा को आरदृता कहते हैं। हाँ, हमारे आसपास मौजूद हवा जल से भरी होती है। आप आम तोर पर जीलों, समुद्र, नदियों और पेडों से पानी के वाश्प बनते देख सकते हैं। जब आरदृता बढ़ जाती है, तो हमें पसीना आता है, और हम चिपचिपाहट और असुविधा मैसूस करते हैं। जब वायू में आरदृता सो प्रतिशत के करीब पहुँच जाती है, तो वायू बहुत ज्यादा वाश्प नहीं रख पाती। और यदी उस स्थान पर तापमान किरता है, तो जलवाश्प अपने मूले द्रवे सो रूप में वापस आ जाते हैं। संखनन जमीन के पास होता है, जिससे कुहासा और कुहरा उत्पन होता है। वायू मंडल में बहुत उचाई पर बादल बनते हैं। अंत गुत्वा बादलों से पानी, बरसाथ, बर्फ या ओले के रूप में धर्टी पर वापस आ जाता है। मौसम की वायूदाप पर निर्भरता। आगे क्या? हाँ, वायूदाप। आपने अनुभव ना किया हो शायद, लेकिन हमारे आसपास की वायू में भार होता है। हम वायूदाप को दाप मापी नापक यंत्र यानी बैरो मीटर से मापते हैं। उच्च दबाव के क्षित्र में वायू धीरे धीरे प्रित्वी के धरातल के पास आ जाती है। उच्च दबाव वाले क्षित्र में साफ धूफ वाला मौसम रहता है। निम्न दबाव वाले क्षित्र में वायू वाता वरण में उपर उड़ जाती है। निम्नदाव वाले क्षित्र में उच्च आद्रता, बादल, बरसाथ और दूसरे तरह के अवक्षेपन होते हैं जलवायू क्या है? क्या मौसम और जलवायू एक ही है? नहीं, किसी क्षित्र में लंबे समय तक रहने वाले मौसम से उस क्षित्र की जलवायू का निर्धारण होता है उदारण स्वरूप भूमद्य रेखा के करीब के क्षित्र में गरम जलवायू होती है और धुरूवों के नस्दीग ज्यादा ठंडी जलवायू होती है बच्चों, अब आप मौसम और जलवायू में आसानी से अंतर कर सकते हैं हमने क्या चर्चा की? मनुश्यों और पश्यों को जीवित रहने हिदू सांस के रूप में वायू से आक्सीजन लेने की आवशक्ता होती है वायू मंडल विभिन गैसों मुख्यता, नाइट्रोजन और आक्सीजन के मिश्रन से बना है जो प्रित्फी को चारों तरफ से कंबल की तरह लपेटे हुए है हमें जल की एक-एक बूंद बचानी चाहिए और इसे बरबाद नहीं होने देना चाहिए शरीर का तापमान बनाए रखने में जल की महदपून भूमिका होती है यहाँ पोशक्तत्वों को पूरे शरीर में पहुँचाता है पाचन को सुधारता है और शरीर से अप्शिस्ट पदार्थों को बाहर निकालता है जल के लगतार धर्थी से वायू और फिर वापस धर्थी तकानी की प्रक्रिया को जलचक्र कहते हैं निश्चिस समय और इस्थान पर वायू मंडल की स्थिती को मौसम कहते हैं वायू में मौजूद जलवाश्प की मात्रा को आड़दर्था कहते हैं किसी क्षित्र में लंबे समय तक रहने वाले मौसम से उस क्षित्र की जलवायू का निर्थारन होता है झाल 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 झाल